नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ एक विवादास्पद ट्वीट की, और वो भी ट्वीट सेना के एक वरीय रिटायर्ड ऑफिसर जो कर्नल हैं, रहे हैं श्री ए के तिवारी जी की। इन्होंने एक ट्वीट किया 5 जून 2023 को, और वो ट्वीट है Balasore RAIL दुर्घटना के संदर्भ में। उन्होंने कहा कि has reservation in recruitment in railways anything to do with accidents. इनके ट्वीट पर इन्हें बहुत ही झटकेदार जवाब बहुत से लोगों ने दिए। दुखद यह है कि सेना के उच्च पद पर बैठे हुए व्यक्ति भी मान मनुवाद से, जातिवाद से इस तरह से ग्रसित हो जा हो सकते हैं। ये इस देश के लिए बहुत अजीब बात है। श्री तिवारी जी को यह सोचना चाहिए था कि हायर जुडिशियरी में तो कोई RESERVATION नहीं है, फिर उस पर परिवारवाद का आरोप क्यों लग रहा है? उनको इस पर टिप्पणी करनी चाहिए थी। उनको कहना चाहिए था कि हायर जुडिशियरी में S C, S T, O B C के रिप्रेजेंटेशन नहीं रहने के कारण सोशल डाइवर्सिटी नहीं हो पा रही है। बहुत से जो जजमेंट हो रहे हैं उन जजमेंट से कोई चूंकि उस पर कमेंट नहीं कर सकता, लेकिन सोशल जस्टिस की जो आबादी है इस देश की, वो अंदर से अजीब महसूस करती है कि अगर हायर जुडिशियरी में हमारा रिप्रेजेंटेशन होता तो क्या इस तरह के फैसले आते। अब मैं कहना चाहूँगा कि देश के वाइस चांसलर्स में तो कोई RESERVATION नहीं है, तो क्यों नहीं इस देश का कोई भी यूनिवर्सिटी दुनिया के टॉप हंड्रेड में भी नहीं आ पा रहा है? उनकी योग्यता पर श्री ए के तिवारी साहब जो रिटायर्ड कर्नल हैं, उन्होंने क्यों नहीं सवाल उठाया? तो मानसिकता कितनी दूषित है आपकी। सेना में कोई RESERVATION नहीं है तीनों अंगों में, लेकिन उनका जो बेसिक पोस्ट है सिपाही वगैरह का, अगर मैं समझता हूं कि अगर उसका आकलन किया जाए या आकलन किया जाता होगा तो एस सी, एस टी और अन्य पिछड़े वर्ग की आबादी ही मुझे लगता है कि साठ सत्तर परसेंट से कम नहीं होगा। और ये देखिए कि हमारे यहाँ के जो सिपाही लेवल के लोग हैं सेना में, वो कितने डिसिप्लिन्ड हैं, कितने एक्टिव हैं, कितने लेबोरियस हैं और देश प्रेम से कितने अभिभूत हैं वो, और किस तरह वो मुकाबला करते हैं, चाहे देश के किसी भी सीमा पर लड़ने की बात हो या देश के किसी क्षेत्र में उनकी सेवा ली जाए, वहाँ पर तो कोई वहाँ काबिलियत की का प्रश्न कोई नहीं उठाता। और अगर जबकि विज्ञान के क्षेत्र में तो कोई RESERVATION नहीं है, तो इसका भी तो मूल्यांकन होना चाहिए कि अगर विज्ञान के क्षेत्र में कोई नहीं है RESERVATION तो हमने बहुत बड़े-बड़े इन्वेंशन क्यों नहीं की। ये तो कहिए कि इस देश में भाभा साहब जैसे वैज्ञानिक हुए, कलाम साहब जैसे वैज्ञानिक हुए, जिन लोगों ने इस देश की वैज्ञानिक संरचना को बदलने का काम किया इस देश में। मैं तिवारी साहब से अनुरोध करना चाहूँगा कि कम से कम सेना में कार्य आपने किया है महत्वपूर्ण पद पर, अपनी मानसिकता को इस तरह से मत बर्बाद होने दीजिए, अपने योग्यता को इस तरह से मत विवादास्पद बनाइए। मैंने देखा उड़ीसा सरकार के पुलिस विभाग का ट्वीट कि कुछ लोग सोशल मीडिया पर ये धड़ाधड़ देने लगे, उसको कम्युनल एंगल देने का प्रयास करने लगे। उड़ीसा सरकार ने बहुत सख्ती से निपटा और उन्होंने कहा कि इसको अगर कम्युनल एंगल देने का प्रयास किया जाएगा तो सरकार सख्ती से निपटेगी। मैं अनुरोध करता हूं ऐसे मनुवादी लोगों से कि इस तरह का ट्वीट आप न करें और देश की सोशल हारमोनी को बिगाड़ने का काम नहीं करें। आप रिसर्च को देखिए, लोगों के अध्ययन को देखिए कि रिजर्व <clears throat> कैटेगरी से जितने लोग आए हैं उन लोगों ने पूरी मेहनत के साथ, चाहे जिस क्षेत्र में वो गए हों, उन लोगों ने काम किया है देश की सेवा के लिए, राज्य की सेवा के लिए, जनता की सेवा के लिए। अगर आपको RESERVATION से इतना ही कष्ट है कि काबिलियत प्रभावित होती है, तो जब ईडब्ल्यूएस RESERVATION आ रहा था तो क्यों नहीं देश की जो हिंदुओं की उच्च जाति की आबादी थी वो सड़कों पर क्यों नहीं आई कि नहीं हम RESERVATION नहीं चाहते हैं, उनको विरोध करना चाहिए था। और श्री तिवारी जी साहब जैसे व्यक्ति को लीड लेना चाहिए था कि RESERVATION से योग्यता पर असर पड़ता है, इसलिए ईडब्ल्यूएस RESERVATION लागू नहीं होना चाहिए। लेकिन वो तो खुशी खुशी आप लोगों ने ले लिया। और ईडब्ल्यूएस RESERVATION का कट ऑफ क्या आ रहा है वो पूरा देश जान रहा है, चाहे वो सिविल सर्विसेज हो, बैंक की सर्विस हो, अन्य सर्विसेज हो, सब जगह देखा जा रहा है कि ज़्यादातर परीक्षाओं में अदर बैकवर्ड क्लासेस के जो कट ऑफ हैं वो ईडब्ल्यूएस से अधिक। देश की शांति के लिए, देश के विकास के लिए, देश में सामाजिक सद्भाव के लिए ऐसे ट्वीट करने वाले लोगों की पहचान होनी चाहिए और भारत सरकार को इस पर सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को बस टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।